हेलो मैं क्योटीज तो आज माप्लिक के लिए पुराने कपड़ का बहुत ही अच्छा सा हैक लेकर आ गई हूं जिसे सिलाई करना नहीं आता होगा वह भी इसे इसली सील पाएगा यहां पर अब हम ती अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं हमें कोई भी पुराना क्लोथ क्लोथ ले सकते हैं उसे स्कू arises प्लास्टिक लेएं नहीं है प्लास्टिक गाएा ने करने के लिए पाइपेंगे यहां पर मैंने पाइपिंग लगा दी हूँ और पाइपिंग लगाने के बाद हमें इस तरीके से फॉल्ट कर लेना है एंड स्क्वेर पीस में कट कर देना है छोटा सा ही हमें कट करना है उसके बाद हमें इन दोनों को जोड़के अच्छे से सील लेना है stitch करने के बाद जो यहां पर नीचे आपको parts दिख रहे हैं उन दोनों को ही पकड़ कर stitch कर लेना है जिस तरीके से आपको screen में दिख रहा है जिस तरीके से हमें stitch कर लेना है stitch करने के बाद यह square piece में बन करके ready हो जाएगा and इसे हमें फिर सीधा कर लेना है जो मेरा पुराना कपड़ा था उसमें और रेड़ी लेस लगी हुए थी डिजाइन वाली इसके लिए मैंने इसमें कोई डिजाइन एड़ नहीं करी हूँ आप चाहे तो एड़ कर सकते हैं सिधा करने के बाद ये बनकर रेड़ी हो जाएगा हमारा एक पड़ी आसा ओर्गनाइजर जिसमें मैं आपको क्लोट्स रख करके दिखा देती हूं आप इसे कम स्पेस में भी रख सकते हैं और ये दिखने में भी बहुत ही ब्यूटिफुल सा लगता है आपका जो कबड़ हो तब भी मैंने इदर इसे फिट कर दी हूँ चलिए हम हमारे नेक्स्ट है की तरफ बढ़ते हैं अभी जैसे कि आपको पदा समर सेजन चल रहा है तो कोई भी बच्चे होते हैं जो वह फूल स्लीव के लेंगे नहीं पैनते हाफ स्लीव सही मांगते हैं तो जो भी आपका के लिए हमें यहां पर जो स्लीव हमने कट करी थी उसे हम फैकेंगे नहीं इसका इस्तमाल बताती हूँ नीचे से फॉल्ड करके स्टीच कर लेना है उपर साइड हैंडल लगा देना है और आप देखें कि यह बॉटल का कवर बन करकर रेडियो हो जाएगा जिसे आप बच्